इस वीडियो में हम देखेंगे कि जो मामा शब्द है, मामा को english mein kya kahate hain। मामा जो शब्द है उसको english mein kya kahate hain। मामा को english mein कहते हैं अंकल या फिर क्रॉस अंकल। मामा को english mein कहते हैं अंकल या फिर क्रॉस अंकल। अब मामा का मतलब क्या होता है? मामा का मतलब होता है, मामा होता कौन है? मामा होता है माँ के भाई को मामा कहते हैं। जो हमारी माँ होती है उसके भाई को मामा कहते हैं। ठीक है, मामा को english mein kya kahate hain? अंकल कहते हैं या फिर क्रॉस अंकल कहते हैं। ऐसे ही और नए वर्ड्स हर रोज़ सीखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन प्रेस करें, जिससे कि आने वाली वीडियो को आप कभी ना मिस करें। धन्यवाद।